पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस पर एक बार फिर दुनिया में पर्यावरण सनक्षन की दुहाई दी जाएगी। उसके स्वास्थी की चिंता का अर्थ भी अपने सुख को बढ़ाना और खुद को संकट से दू रखना है। प्लास्टिक, रसायनों, यंत्रों की खटपट और कैंसर जैसी ला इलाज बीमारियों से रूबरू होते हुए भी हम प्रकृती के संकेत समझ नहीं पा रहे हैं। प्रकृती की चिट्थियां बहुत सरल भाशा में लिखी होती हैं पर हमें उन्हें समझ कर पालन करना कठिन लगता है। जोकि हम इंसानों को अपनी स्रिष्टता का अभिमान हैं। जिसे हम विकास समझते हैं वह धलान है। पर्यावरण हमारे तन मन के मान का वस्त्राव कवच है। इसे उधेरते जाना मानसिक नगनता दिखाते हुए भयावा कष्टों को आमंत्रित करना ही है। नदियों को जहर बनने से और हवा को धुआ बनने से बचाने में वनों के महत्व को हमें समझना होगा। लेकिन विकास की अंधी दौड ने हमें उस मुहाने पर खड़ा कर दिया है। जहां आम जरूरतों के लिए भी अब हमें वनों का सफाया करना पड़ रहा है। जिसका पेला हुआ जंगल कुछ लोगों को यहां पर कोईले का भंडार दिखता है सिर्फ कोईले का भंडार दिखता है हजदेव का नानाम पड़ा वहां बहने वाली हजदेव रिवर पे जो महानदी की सबसे बड़ी ट्रिब्यूट रही है दोस्तों यह जंगल बहुत खास है मिशा से दोस्तों इतना ही नहीं हजदेव रिवर रहन ने में लगभाग तीन सो से ज्याधा प्रकार के जानौर पाया जाते हैं जिस में से कई ऐसे स्पीसीजैंज जो कि अभी एंडेंजर्ट है एंडेंजर्ट फ्लोरा फॉन जो थ्रेटेंड फॉलरा और फॉना भी पाये जाते हैं जो की काफी खत्रे में यह जो हस्देव आरण है उनके लिए बहुत ही बहतरीन घर है लेकिन अब जो होने वाला यह बहुत ज्यादा उनके लिए प्रभावित होगा। जोस्तो हजदेवारंड में होने वाले माइनिंग के वज़े से लगबग 2 लाग पेड़ों को काटा जा रहा है और इन पेड़ों के कटने के वज़े से जो एंडेंजर स्पीशीज है जो थेटन स्पीशीज है आगे जानके उन्हें एकस्टिंग होने का बहुत जादा एक खत आप खुद समझ सकते हैं हवा में जो बदलाव ये लेके आता है काबन डियोकसाइट की मातरा को खीच के और ऑक्सिजन जो सप्लाई करके करता है मिटी को ये कैसे पकड़ के रखता है जमीन के अंदर के पानी के लिवल को कैसे ये बना के रखता है केवल एक पेड़ तो आ करता है करता है करता है प्रकृति हमारी मा है मा जो भी अपने बच्चों को देती है उसे लौटा पाना किसी भी बच्चे के लिए संभव नहीं है लेकिन उसे लौटाने का प्रयास ना करना एक कपूत होने की पहली निशानी है और इंसान ने उस चीज़ को स्थापित किया है अभी आपने देख पूद बनाता है तो आइए देखते हैं इसके समाधान क्या है और इस समाधान पर बात करने के लिए मैं अमंत्रित करना चाहूंगा अपने मित्र मनोजी को जंगलों से शहर तक और प्रकृति से संस्कृति तक का यह जो सफर हमने तैग तैग किया है इसने हमें आज जगा पर लागे खड़ा किया है मैं मनोज इसके बाद आगे देख पाना हमारे लिए असंभव है कि आगे हमारे लिए कौन-कौन सी चीज़ें इंतजार कर रही है प्रकृति ने हमारे लिए कौन से सप्राइज आगे छुपा के रखे हैं क्योंकि जो हमने प्रकृति के साथ किया है यह तो नैचरल सी चीज है कि बैलेंस बनाने के लिए प्रकृति वो चीज़ें हमें वापस जरूर करेगी तो अभी आपने समस्याओं को देखा हम बात कर कि इनके उपाय इनके समाधान क्या हो सकते तो मैं मनोज जी आपसे सबसे पहले यह जानना चाहूंगा इनसान ने जो इतना विनाश किया है इसको रिवर्स करने का जो प्रोग्राम है कारिकरम है यह कहां से शुरू होना चाहिए बेसिकली हम सबसे पहले हमारे उपायर यह है कि एफॉरेस्टेशन कर देना लेकिन सिर्फ एफॉरेस्टेशन करना ही इसका एक समाधान अकेला नहीं हो सकता कई सारे इसके पीछे रीजन से कारण है और कुछ-कुछ ऐसी चुनाओतिया है फेस करने पड़ेंगे अगर इसको लेवल में वापस लेकर आना है सबसे पह पड़ेगा और चुछ ऐसे टेकनीक को हमें लाना पड़ेगा जिसके वजे से हम प्रॉपर तरीके से उस जगे को जो खाली जगह पड़ा है उसके कवर कर सके तो एक तिनके का महत्र भी इंसान को समझना होगा इंसान को यह जानना होगा कि हम प्रकृति में सबसे श्रेष् यह चोटे से चोटा पौधा प्रकृति में अपना महत्वरक रखता है जिस दिन हम इस बात को समझ लेंगे प्रकृति में बैलेंस बनाने के जो चोटे-चोटे काम है वह हम करना शूरू कर लेंगे मनोज जी ने अभी बताया कि एफॉरेस्टेशन जो है वह साल पीछे या उतने वर्ष पीछे धकेल दे देते हैं तो आप इमेजिन कीजिए कि जो पौधा आपने लगाया है वह तब तक उस स्टेश तक नहीं पहुंच पाएगा जब तक वह यह वह कवर ना करें वह चाहें 90 साल हो 500 साल हो 200 साल हो चाहें 200 साल हो जो नुक्सान हमने क कर दिया है उसको रिवर्स कर पाना लंबे समय का काम है लंबा प्रोसेस है लेकिन हम आज शुरू करें या जितनी जल्दी शुरू करें उतना बेटर हो होता है कोशिश यह की किजिए कि डिफॉरेस्टेशन कम से कम हो स्पीशिस को डिस्टर्ब जंगली जानवरों को डिस् अगर इनसान खुद पे लगाना शुरू करें